Hello viewers, welcome back to my YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक पर, जो टॉपिक है आपका UP Tgt Physical Education की कट ऑफ के बारे में। विभिन्न यूट्यूब चैनल ने अपनी अपनी कट ऑफ जारी कर दी गई है, उनके अकॉर्डिंग उनको जो सही लगता है उन्होंने किया, लेकिन मैंने थोड़ा डिले किया क्योंकि मुझे काफ़ी चीज़ें एनालाइज करनी थी। क्योंकि जब कट ऑफ की बात आती है तो वहाँ पर आपको काफ़ी चीज़ें देखनी होती है, ठीक है, कि क्या सिचुएशन है, कट ऑफ कैसे प्रभावित होती है, कैसे ऊपर जाता है, कैसे नीचे जाता है, पेपर का पैटर्न क्या है, सारी चीज़ें आपको देखनी पड़ती है। अब मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप सभी लोग इस वीडियो को पूरा देखना, तभी आपको फाइनल जो कट ऑफ है वो समझ में आएगी। अदरवाइज़ आप बोलोगे कि सर आपने सीधे कट ऑफ बता दिया, कुछ समझ में नहीं आया। तो मैं सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक पर बात करूँगा जिस तरीके से आपकी कट ऑफ बनती है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम बात करेंगे कि जो लोग ये बोल रहे थे कि आपका सर पेपर इजी है, ठीक है, इजी पेपर है आपका और कट ऑफ हाई जाएगा, ठीक है। सबसे पहले मैं उन लोगों को बता दूं जो लोग बोल रहे थे कि पेपर इजी है, तो उन लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो के कमेंट में अपना स्कोर में मुझे बता दीजिए कि आपका स्कोर कितना रहा, ठीक है। अगर आपका स्कोर 115 प्लस रहा, ठीक है, 115 प्लस रहा, सॉरी 115 प्लस रहा, ठीक है, तो मैं मानूंगा कि आपका पेपर इजी था आपके लिए। अब बात करते हैं कि स्टूडेंट्स ये बोल रहे हैं कि सर काफ़ी मेरिट हाई जाएगा, मेरे पास भी काफ़ी सारे मैसेज आ गए हैं इंस्टाग्राम पे कि सर क्या कट ऑफ जा सकता है, बता दीजिए, मेरे इतने क्वेश्चन सही हैं। तो मैंने उनसे बोला कि आप वेट कर लीजिए, थोड़ा एनालाइज करने दीजिए चीज़ों को, उसके बाद ही मैं बता पाऊँगा। और इस वीडियो में जो हम बात कर रहे हैं वो है आपकी संभावित कट ऑफ, ठीक है, संभावित कट ऑफ, ठीक है, याद रखिएगा संभावित कट ऑफ। लेकिन मेरे अकॉर्डिंग ये एकदम एक्यूरेट कट ऑफ होने वाली है। संभावित cut off, final cut off आपकी जब आपकी आंसर की आ जाएगी उसके बाद आयोग ही जारी करेगा आपकी फाइनल कट ऑफ, उसका उस टाइम पे देखेंगे। अभी के लिए जो हमको लगता है इस वीडियो में उसके बारे में बात करने वाले हैं। तो दूसरे मुद्दे पे बात कर लेते हैं कि कुछ स्टूडेंट बोल रहे हैं कि सर काफ़ी पेपर इजी है, मेरे इतने क्वेश्चन सही हैं और सर मेरिट बहुत हाई जाएगा, हमारा नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो मैं जो आपके स्टूडेंट्स होते हैं, स्टूडेंट्स की बात कर लेता हूँ, ठीक है, स्टूडेंट या आपका कैंडिडेट्स जो होते हैं, ठीक है, उनकी बात कर लेता हूँ। तो जब स्टूडेंट पेपर को रूम को लीव करता है तो वहाँ पर क्या होता है कि उसको ये लगता है कि मेरे इतने क्वेश्चन सही है और मेरा पेपर बहुत अच्छा हुआ है। लेकिन जब वो बाहर आके अपने भाई बंधु से मिलाता है अपने क्वेश्चन, तो 4 से 5 क्वेश्चन वहीं पे गलत हो जाते हैं उसके, ठीक है।
क्योंकि कुछ क्वेश्चन किसी दूसरे बंदे को श्योर होते हैं, कुछ क्वेश्चन किसी दूसरे बंदे को श्योर होते हैं। जब आपस में डिस्कस करते हैं बाहर आके तो तब पता चलता है कि यार मेरा जो जो मैं जिसको एक्यूरेट मान रहा था अपना, वो तो मेरा गलत हो गया है, ठीक है। तो वहाँ पर क्या है कि चार से पाँच क्वेश्चन वहीं पे गलत हो जाते हैं। ये मैं आपकी स्टूडेंट नेचर की बात कर रहा हूँ। जो लोग ये बोल रहे हैं कि सर काफ़ी ईजी पेपर था और मेरी टफ जाएगा। अब बात करते हैं कि उन्होंने विभिन्न यूट्यूब चैनल से वीडियो मिलाया होगा, अपनी आंसर की मिलाई होगी। मैंने भी आंसर की डाली थी, फिजिकल एजुकेशन अड्डा वाले सर ने भी आपकी आंसर की डाली थी और विभिन्न यूट्यूब चैनल ने अपनी अपनी आपकी आंसर की डाली थी, ठीक है। तो उन लोगों के लिए मैं कहना चाहूँगा कि देखो, आयोग की जो आंसर की होती है वो थोड़ी डिफरेंट होती है, चार से पाँच क्वेश्चन गलत हो सकते हैं सभी यूट्यूब चैनल के। मैं अपनी बात नहीं कर रहा, सभी की बात कर रहा हूँ। लेकिन मैं आप लोगों से बोलना चाहूँगा कि मैंने अपने एक Telegram channel पे मिस्टर अनिल सिंह राजपूत, जो उत्तर प्रदेश के एक असिस्टेंट प्रोफेसर हैं, काफ़ी अच्छी नॉलेज है उनको, उनकी जो मैंने आंसर की डाली है अपने Telegram channel पर डाली है, उन्होंने लगभग एक्यूरेट आपकी जो आंसर की बनाई है वो बनाई है। आप उसको देखना चाहते हैं तो आप टेलीग्राम का चैनल लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ पे आप जाके देख सकते हैं। और मैं thank you बोलना चाहूँगा अनिल सिंह राजपूत सर को कि उन्होंने इतनी अच्छी आंसर की बना के हम बच्चों को दी। तो अब बात करते हैं कि जो लोग बोल रहे थे कि पेपर काफ़ी ईजी है, ठीक है, तो उनकी बात कर लेते हैं। मैं आप लोगों को बता दूं कि पेपर इजी नहीं था 2016 के अकॉर्डिंग, ठीक है। 2016 के अकॉर्डिंग अगर 2016 ये 20 था ना, ठीक है, ये 20 था, 19-20 की बात करेंगे हम, तो 2021 आपका 21 था, ठीक है, 2021 आपका 21 था। मतलब ये था कि 2016 से थोड़ा टफ पेपर था। 2016 में वो क्वेश्चन रिपीट हुए थे जो सारे आपके 125 के 25 क्वेश्चन वो रिपीट हुए हुए हैं उसमें, जो पिछले पेपर में आ चुके हैं या आपके इजीली किसी भी प्रैक्टिस सेट में आपको मिल जाते हैं, ठीक है। लेकिन मैं आप लोगों को कहना चाहूँगा इस क्वेश्चन पेपर में क्या था कि आपके लगभग 80 से, ठीक है, 80 से 90, ठीक है, इजी क्वेश्चन थे, बिल्कुल एक्यूरेट मिले आपके वन लाइनर, ठीक है, जिनको आप कह सकते हैं कि बिल्कुल हूबहू आ गए हैं, ठीक है। और आपके लगभग <clears throat> 20 क्वेश्चन, ठीक है, 20 क्वेश्चन आपके लगभग आपके मीडियम लेवल के थे, ठीक है, जिनको घुमा फिरा के दिया था, ठीक है। जो आपके पेयर करने वाले क्वेश्चन थे, जोड़े मिलाने वाले क्वेश्चन थे, वो आपके पीजीटी लेवल के थे, वो काफ़ी टफ क्वेश्चन थे, ठीक है। तो उसमें क्या है, एक क्वेश्चन में दिया भी गया था कि आपके लॉन्ग जंप के जो चरण हैं उनको मिलान करिए, ठीक है, लेकिन लास्ट में लिखा था कि उनको अवरोधी क्रम में लगाइए, ठीक है, डिसेंडिंग ऑर्डर में। तो जिन लोगों ने ये चीज़ नहीं पढ़ी, मैक्सिमम ऑफ the student ने आपको सीधे क्रम में लगाया है उस क्वेश्चन को, ठीक है। तो इस तरीके के क्वेश्चन थे घुमाने फिराने वाले 20 नंबर के, 20 क्वेश्चन आपके इस तरीके के थे।
अब बात करेंगे बाकी के 20 से 25 क्वेश्चन, ठीक है, 20 से 25 क्वेश्चन आपके टफ लेवल के थे, मैं आपको कहूँगा टफ लेवल के थे जो आपने कभी पढ़े ही नहीं और काफ़ी नए तरीके से क्वेश्चन बनाए गए थे, ठीक है। तो इस तरीके का पेपर था, आप मीडियम लेवल का क्वेश्चन पेपर कहेंगे, ठीक है। तो आपकी जो मेरिट बननी शुरू होगी वो यहाँ से बननी शुरू होगी। कहाँ से बननी शुरू होगी? नब्बे प्लस से बननी शुरू होगी, क्योंकि नब्बे तक ऑलमोस्ट सारा बच्चा करके आ रहा है, ठीक है। नब्बे तक ऑलमोस्ट सारा बच्चा करके आ रहा है। नब्बे से जितने प्लस होते जाएंगे जिस स्टूडेंट के, वो काफ़ी अच्छा रहेगा, ठीक है। अब बात कर लेते हैं, देखो ये होगी आपकी एक्सप्लेनेशन। तो अब बात करते हैं कि आपकी जो लास्ट कट ऑफ गई थी 2016 की, ये मेरे पास पीडीएफ है, ये फाइनल कट ऑफ है। मैंने सारी चीज़ों से मिलान करके तब इस नतीजे पे पहुंचा है हूँ कि ये आपकी फाइनल कट ऑफ है। कुछ लोग बोलते हैं कि आपकी इंटरव्यू से पहले कट ऑफ है, लेकिन नहीं, ऐसा नहीं है। मैंने खुद आपकी इंटरव्यू की लिस्ट देखी है, फाइनल रिजल्ट देखा है सभी बच्चों का, पीडीएफ चयन बोर्ड की वेबसाइट से डाउनलोड करके, तब मैं इस नतीजे पे पहुंचा हूँ कि ये आपकी इंटरव्यू के बाद की फाइनल कट ऑफ है, ठीक है। तो अब मैं आपको दिखा देता हूँ कि इसमें देखो, इसमें थोड़ा क्लियर नहीं दिख रहा, मैं आपको आगे लेके चलूँगा, ठीक है। मैंने ये आपका जो कट ऑफ दी है आपकी अकॉर्डिंग टू नंबर दी गई है, ना कि अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, ठीक है। तो अब मैं इसको लेके चलूँगा, मैंने इजी वे में इसको बनाया है। देखो यहाँ पर आपको क्लियर हो जाएगा सारी चीज़ें। तो यहाँ पर देखो मैंने आपको क्वेश्चन नंबर भी लिखे हैं और आपका क्वेश्चन भी लिखे हैं। मैंने इसमें इजीली इसको क्वेश्चन में कन्वर्ट कर लिया है, ठीक है। जब आप इसको तीन सौ अस्सी पॉइंट चौरानवे को भाग दोगे छियानवे सॉरी चार से, तो आपका छियानवे क्वेश्चन आ जाएगा, ठीक है। तो जनरल की जो कट ऑफ थी वो छियानवे रही है पिछली बार, छियानवे क्वेश्चन पे, ओबीसी की तिरानवे पे रही है, एससी की अट्ठासी पे रही है और आपकी एसटी आपकी रही है चौहत्तर पे, ठीक है। बट आपका ई डब्ल्यू एस नहीं था, दोनों में नहीं था लास्ट टाइम, इस बार आपका ऐड हो जाएगा। अब बात कर लेते हैं बालिका वर्ग की। तो बालिका वर्ग में बयानवे पे गई थी लास्ट, जनरल अट्ठासी गई थी ओबीसी की, सेवन नाइन गई थी एससी की, और आपका यहाँ पर एसटी की वैकेंसी थी ही नहीं, ठीक है। तो इसलिए कट ऑफ उनकी बनी ही नहीं। तो देख लो आप क्वेश्चन में देख लीजिए इनको, हम यहाँ पर इस कट ऑफ में बात करेंगे आपकी क्वेश्चन की चीज़ों को लेके, ठीक है, ना कि आपके नंबर्स को लेके, ठीक है। तो अब मैं बात करूंगा बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पे, जो आपके पॉइंट्स होते हैं कट ऑफ को प्रभावित करने वाले हैं, ठीक है। तो जो है आपका देखो यहाँ पर आपका होता है कि जो पदों की संख्या होती है सबसे पहले इफेक्ट करती है मेरिट को, ठीक है। लास्ट टाइम कितनी थी? लगभग 240 वैकेंसी थी लास्ट टाइम। इस बार है लगभग आपका पाँच सौ सैंतालीस वैकेंसी, ठीक है। कितनी वैकेंसी है? लगभग आधे से ज़्यादा वैकेंसीज हैं इस बार, तो मतलब दुगनी, सॉरी दुगनी वैकेंसी है यहाँ पर आपका। तो मेरिट आपका जाएगा माइनस। ये मैं आपको पॉइंट बता रहा हूँ किस तरीके से आपकी मेरिट फ्लक्चुएट होती है। अब मैं बात करूँगा यहाँ पर पेपर का लेवल। तो पेपर का लेवल आपका लगभग सेम ही रहा है 2016 के अकॉर्डिंग। कुछ बच्चे बोलेंगे उसको ईजी, कुछ बच्चे बोलेंगे उसको मीडियम, ठीक है। मैंने एक पोल डाला था, लगभग उसमें 2000 वोट किए बच्चों ने, और 2000 में से लगभग 65% बच्चों ने ये बोला है कि आपका सर पेपर मीडियम लेवल का था। तो ठीक है, तो मीडियम लेवल के साथ जाऊंगा। तो आप इसको कह सकते हैं कि आपकी यहाँ पर लगभग सेम ही रहेगी आपकी, मैं इसमें इसके अकॉर्डिंग कोई फ्लक्चुएट नहीं हो रही है मेरिट, लगभग सेम ही रहेगी। अब बात करते हैं अभ्यर्थियों की संख्या, ठीक है। इस बार अभ्यर्थियों की संख्या थोड़ी ज़्यादा है, ठीक है, लास्ट की अकॉर्डिंग। लेकिन मैं आप लोगों को बता देना चाहूँगा कि जो आपके इंटेलिजेंट कैंडिडेट्स हैं वो विभिन्न विभागों में नियुक्त हो चुके हैं। 2016 की जो वैकेंसी की ज्वाइनिंग अभी 2020 में मिली है, ठीक है। और आपका नवोदय विद्यालय में आपको पता है नवोदय विद्यालय का एग्जाम कितना टफ होता है, ठीक है। जो सुपीरियर बच्चे थे उनका सिलेक्शन वहाँ पे हुआ है। काफ़ी डिफरेंट डिफरेंट जगह पर उन लोगों का सिलेक्शन हुआ है। कुछ लोगों का आपका उसमें हुआ है, आपका डिग्री कॉलेज में हुआ है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो इंटेलिजेंट बच्चे थे, काफ़ी सुपीरियर बच्चे थे, जो काफ़ी टाइम से स्टडी कर रहे थे, उन लोगों का विभिन्न आपका जगह जगह पर सिलेक्शन हो चुका है, ठीक है। तो इसमें आपका मेरिट कम जाने की संभावना है, माइनस जाएगी मेरिट। अब मैं बात कर लेता हूँ इंटरव्यू और भारांक का ना होना, ठीक है। अगर आप लोग कहेंगे तो मैं इस टॉपिक पे काफ़ी अच्छी एक वीडियो बना दूंगा एक्सप्लेनेशन करके, ठीक है। तो यहाँ पर आप बता दूं कि इंटरव्यू के ना होने से, ठीक है, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा मेरिट पे। आप कहोगे तो मैं आपको डीपली एक वीडियो अलग से बना के समझा दूंगा कि क्यों नहीं पड़ेगा मेरिट पे फ़र्क। इंटरव्यू मैंने सारी चीज़ें एनालाइज की, आपको कैलकुलेशन किया, मार्क्स को इंटरव्यू के साथ कैलकुलेट किया, बिना इंटरव्यू को कैलकुलेट किया, तो लगभग लमसम ही आ रहा है, पचानवे छियानवे के आसपास ही आ रहा है। तो इंटरव्यू से कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। लेकिन मैं आप लोगों को बता देना चाहूँगा जो भारांक का ना होना है, ठीक है, ये काफ़ी हद तक मेरिट को प्रभावित करेगा, क्योंकि आप लोगों का भारांक इसमें नहीं होगा। आप लोगों को, जिन लोगों को लगता है कि इस जो आपका टीजीटी परीक्षा है उसमें भारांक मिलेगा, तो मैं आप लोगों को बता दूं किसी कीमत पे आपका भारांक नहीं मिलेगा, क्योंकि आपके 125 क्वेश्चन हैं, 125 को आपका 4 नंबर का एक क्वेश्चन है, 125 को आप मल्टीप्लाई करेंगे 4 से तो आपका टोटल आएगा 500। अगर आपने नोटिफिकेशन पढ़ा हो तो नोटिफिकेशन में किसी भी कंडीशन में आपका भारांक 500 से ज़्यादा नहीं जाएगा, ये चीज़ साफली मेंशन की है उन लोगों ने।
ठीक है। तो आप ये भराए में मत रहिए कि आपका बीएड है, आपका एमएड है तो आपको भारांक मिल जाएगा, तो बी टीजीटी में कोई भारांक नहीं है, केवल भारांक आपको पीजीटी में मिलेगा। उसमें आपके 425 नंबर का क्वेश्चन होगा, ठीक है, आपके 25 नंबर आपके भारांक के होंगे और 50 नंबर का इंटरव्यू होगा, ठीक है। तो टीजीटी में कोई भारांक नहीं है, और भारांक कम, भारांक ना होने से तो आपकी मेरिट डेफिनेटली नीचे जाएगी, ठीक है। यहाँ पर आपकी मेरिट नीचे जाएगी, मतलब नीचे भी ना जाएगी तो कम से कम आपकी इंक्रीज तो नहीं होगी, ठीक है। तो ये पॉइंट थे आपके मेरिट को फ्लक्चुएट करने वाले। अब बात कर लेते हैं फाइनल मेरिट की, जो काम की बात है आपकी। तो मैंने जो कट ऑफ बनाई है वो इस तरीके से है कि आप लोगों को मैंने आपको बता दूं कि किस तरीके से, देखो मैंने एक पोल डाला था अपने यूट्यूब चैनल पर, वहां पर आपकी डिफरेंट डिफरेंट कट ऑफ बच्चों ने बताई है। उसके अकॉर्डिंग जो मेरे साथ के पढ़ने वाले बच्चे हैं उनसे मैंने बात की, जो काफ़ी पढ़ने वाले बच्चे हैं उनसे मैंने बात की कि उनके कितने गए हैं, तो उन उनके अकॉर्डिंग मैंने ये कट ऑफ बनाई है। और मैंने सभी यूट्यूब चैनल को जिन लोगों ने अपना पोल डाला था या आपका कट ऑफ की वीडियो बनाई है तो उसके कमेंट भी मैंने रीड किए हैं। कल मैंने पूरे दिन में यही काम किया है। तो मतलब ये मान लीजिए कि लगभग मैंने काफ़ी सारा डेटा एनालाइज करके ये कट ऑफ बनाया है। तो आप लोगों को ये कट ऑफ मैं बताने जा रहा हूँ, काफ़ी अच्छी कट ऑफ है, मेरे अकॉर्डिंग कट ऑफ यही रहना चाहिए। 19-20 को मैं नहीं कहूँगा, लेकिन कट ऑफ इससे नीचे जा सकता है, लेकिन इससे ऊपर जाने की कोई संभावना नहीं है, ठीक है। तो अब बात कर लेते हैं कि कट ऑफ की, ठीक है। तो आपको पहले बात करेंगे हम बालक वर्ग की। तो यहाँ पर क्या है, देखो 105 जनरल की, ठीक है। लास्ट टाइम कितनी थी, 96 थी, और यहाँ पर हमने 5 क्वेश्चन इंक्रीज किए हैं, सॉरी 9 क्वेश्चन इंक्रीज किए हैं, तो 96 से आपका 95 पे पहुँच गए हैं कि जिसका पिचानवे को, सॉरी जिसके 105 क्वेश्चन चाहिए वो आपका सेफ जोन में है। हम कोई सेफ जोन की बात नहीं करेंगे, हम फाइनल कट ऑफ की बात करेंगे कि आपका कि इतने हैं तो आप सिलेक्शन हो जाएगा, आप सेफ जोन में हैं। एक ही पॉइंट हमने डिजिट दी है आपको, दो दो डिजिट के बीच में घुमाया नहीं कि इतने से इतने बीच में रहेगा। तो मैं आप लोगों को जनरल की मैंने इतने क्वेश्चन क्यों बढ़ाए हैं, ठीक है। तो जनरल की मैं देखो पहले 96 पे थी, अब 105, मतलब सर आपने 9 क्वेश्चन बढ़ा दिए, इतनी मेरिट कैसे जाएगी ऊपर। तो मैं आपको बता देता हूँ कि यूपी में क्या होता है कि आपका बाहर के बच्चे भी आपका अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और बाहर के बच्चा वो एससी में हो, ओबीसी में हो, किसी भी कैटेगरी में हो, वो यहाँ आके जनरल में काउंट होगा, ठीक है। तो जिस तरीके का पेपर था, मैं आप लोगों को स्पेशली बता दूं कि आपका झारखंड, आपका राजस्थान, आपका हरियाणा और आपका उत्तराखंड, ये चारों राज्यों के पेपर हमारे यूपी टीजीटी के पेपर से हमेशा टफ आते रहे हैं। तो उन लोगों की जो तैयारियां हैं हमके हमारे अकॉर्डिंग काफ़ी अच्छी होती है, क्योंकि वो डीप स्टडी करते हैं, काफ़ी काफ़ी अच्छी स्टडी करते हैं। तो इसलिए मैं आप लोगों को बता देना चाहूँगा कि यहाँ पर जनरल की मेरिट ज़्यादा फ्लक्चुएट कर सकती है, इसलिए मैंने 105 यहाँ पर बताया है कि 105 जिस बच्चे के सही है उसका बच्चे का सिलेक्शन मेरे अकॉर्डिंग 100% होना चाहिए, ठीक है।
अब बात करेंगे यहाँ पर ओबीसी की। ओबीसी की 98 क्वेश्चन जिसके सही हैं उस बच्चे का सिलेक्शन मेरे अकॉर्डिंग फाइनल हो जाएगा। जो बच्चे इस क्वेश्चन तक हैं वो अपना आराम करें, आराम से आगे की तैयारी करते रहें। और इसको इसके लिए रिमाइंड रहे कि मैं बता रहा हूँ कि आप लोगों को मेरे अकॉर्डिंग कि आप लोगों की इतनी ही मेरिट जाएगी, ठीक है। लास्ट टाइम आपकी 93 पे थी, पाँच क्वेश्चन में बढ़ा दिए। सारी चीज़ें देखो जो आपके एनालाइज किया वो घटाने वाले इशारा कर रहे हैं, घटाने की तरफ, ठीक है। लेकिन फिर भी हमने पाँच पाँच क्वेश्चन इसमें भी बढ़ाए हैं, ठीक है। इसमें पाँच क्वेश्चन बढ़ाए हैं क्योंकि अट्ठानवे क्वेश्चन जो मैंने एनालाइज किया बच्चों का डेटा उसमें लगभग पिचानवे से सौ, पिचानवे से सौ के बीच में ही ओबीसी के कैंडिडेट जो हैं उनके नंबर आ रहे हैं, ठीक है। अब बात करेंगे एससी बॉयज़ की, तो एससी में आपका तिरानवे क्वेश्चन पे आपका सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक है। मेरे अकॉर्डिंग तिरानवे क्वेश्चन पे सिलेक्शन हो जाएगा। तो आप इस चीज़ को मत भूलिएगा कि ये संभावित कट ऑफ बताई जा रही है, ठीक है। लेकिन मैं आप लोगों को ट्रस्ट यकीन दिलाता हूँ कि ये काफ़ी हद तक सिमिलर रहेगी आपकी कट ऑफ से, क्योंकि जितना एनालाइज किया है उसके अकॉर्डिंग मैं बात कर रहा हूँ। अब बात करते हैं एसटी की, ठीक है। तो एसटी की यहाँ पर आपकी 80 प्लस रहेगी। लास्ट टाइम आपकी लगभग सेवेंटी टू सेवेंटी थ्री के आसपास गई थी, तो यहाँ पर काफ़ी हद तक फ्लक्चुएट कर सकती है एसटी की मेरिट भी, क्योंकि वैकेंसी काफ़ी टाइम बाद आई है, ठीक है। अब बात करते हैं यहाँ पर ई डब्ल्यू एस की, ठीक है। तो E W S last time है नहीं था, तो वहाँ पर मुझको पुराना डेटा मिला नहीं जिससे मैंने एनालाइज कर पाया। लेकिन मैं आपको बता दूं कि ई डब्ल्यू एस की जनरल से दो क्वेश्चन ज़्यादा नीचे जा सकती है, तो 103 पर आप ई वी एस का मान लीजिए। ई वी एस के बारे में मैं श्योर नहीं हूँ, लेकिन कुछ हद तक आपका इसी के सिमिलर रहेगी। दो क्वेश्चन कमी मान के चलिए आप जनरल से, जनरल की 105 पर रहेगी तो आप लोगों की 103 पर रहेगी, ठीक है। अब बात कर लेते हैं बालिका वर्ग की। बालिका वर्ग में देखो जनरल की पिचानवे पे जाएगी मेरे अकॉर्डिंग, ओबीसी की 91 पे जाएगी और आपकी एससी की 83 पर जाएगी। एसटी की सीटें थी नहीं और आपका ईडब्ल्यूएस की आपकी 93 पर जाएगी। तो ये आपकी जो कट ऑफ है, मैं आपको बता रहा हूँ कि आप इस कट ऑफ का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, आप संभाल कर रख सकते हैं इसको। जब भी आपका कट ऑफ आएगा तो आप मुझे बताइएगा कि सर आपकी कट ऑफ आपकी कट ऑफ काफ़ी हद तक सिमिलर रही है या आपने बेवकूफ़ बनाया है हमारा, सर कट ऑफ काफ़ी ईजी चली गई, ऊपर चली गई। तो मैं आप लोगों को बता देना चाहूँगा इसको संभाल के रखें। जिस दिन कट ऑफ आएगी आप उस दिन मुझसे बताइएगा कि जो मैंने आपको बताया है आज वो उस टाइम पे काम किया कि नहीं किया। तो इस तरीके से मैंने पूरी कट ऑफ बनाई है। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर देना और यार सब लोग सब्सक्राइब करके ज़रूर जाना। आगे एलटी की वैकेंसी आने वाली है, उसमें हम आपकी सारी क्लासें, सारे कॉन्सेप्ट क्लियर कराएंगे, टॉपिक वाइज वीडियो बनाएंगे, ठीक है। और प्लीज़ आप लोग उन लोगों के साथ, सभी के साथ शेयर कर देना जिन लोगों ने आपके साथ टीजीटी, UP Tgt का एग्ज़ाम दिया है, वो भी अपनी कट ऑफ देख सकें, ठीक है। तो मिलते हैं एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।